Hello friends, law lecture में आप सब लोगों का स्वागत है। आज हम लोग civil procedure code and limitation act के सब्जेक्ट में देखने वाले हैं रेस जुडिकाटा को। ये जो टॉपिक है वो बहुत बड़ा है, सेक्शन 11 cpc में दिया हुआ है। इसको हम दो वीडियो में बनाएंगे। पहले यानी आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे रेस जुडिकाटा का मीनिंग, maxims देखेंगे, ऑब्जेक्ट देखेंगे, एसेंशियल कंडीशन देखेंगे। बाकी सेकंड पार्ट में हम लोग देखेंगे टाइप्स ऑफ रेस जुडिकाटा और डिफरेंस बिटवीन रेस जुडिकाटा और रेस सब जुडिकाटा, और उसके बाद जो सेक्शन 11 में एक्सप्लेनेशन दी गई है, 8 एक्सप्लेनेशन है, उन्हें समझेंगे। तो चलो आज की वीडियो यानी कि पहला पार्ट शुरू करते हैं। रेस जुडिकाटा का मीनिंग की बात करें तो रेस जुडिकाटा में रेस और जुडिकाटा दो अलग-अलग वर्ड हैं। जैसे कि हमने रेस सब जुडिस में भी समझा था, रेस का मतलब होता है मैटर और जुडिकाटा का मतलब होता है हैज बीन जज या डिसाइड, यानी कि ऐसे मैटर जो कि, अ, डिसाइडेड हो चुके हैं। इसे एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। एग्जाम्पल ये कहता है कि जैसे ए ने बी पर कोई सूट फाइल किया और उस मैटर, उस जो सूट है उसकी जजमेंट आ गई, ठीक है, और फिर उसके बाद जजमेंट आने के बाद फिर से वही सेम मैटर पे यहाँ पे क्या किया, बी ने ए पर दोबारा से कर दिया, क्योंकि जो जजमेंट आया वो ए के फेवर में आया। तो फिर बी ने क्या करा, बी ने ए पर सूट फाइल कर दिया सेम सूट मैटर पे। तो ये क्या है, बेयर्ड बाय रेस जुडिकाटा इस पे लगेगा, यानी कि जिस सब्जेक्ट मैटर पे एक बार डिसीजन, डिसीजन आ गया उसी सेम मैटर पे, उसी सेम उसमें, अ, कोर्ट में जो है सूट नहीं फाइल कर सकते। सेक्शन 11 देख लेते हैं। सेक्शन 11 cpc का ये कहता है कि no court shall try any suit और issue in which the matter directly and substantially in issue has been directly and substantially in issue in a former suit between the same party or parties under whom they or any of them claim litigating under the same title in the court cont-, uh, competent to try such subsequent suit or the suit in which such issue has been substantially raised and has been heard and finally decided by such court. इसे हम कैसे समझेंगे? मान लीजिए कि दो तरीके के मैटर हैं, एक है फॉर्मर सूट और एक है सब्सटेंशियल सूट। दो तरीके के, अ, जो है मैटर चल रहे हैं, ठीक है, फॉर्मर और सब्सटेंशियल, ये दो क्या होते हैं अलग-अलग, वो भी आगे देख लेते हैं। तो इस सेक्शन में मेन चीज क्या कही गई है, पहला कि मैटर इन इशू सेम होना चाहिए। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, ए और बी के बीच किसी प्रॉपर्टी को लेकर डिस्प्यूट था। अब जो प्रॉपर्टी है ए और बी के बीच में जो डिस्प्यूट था, तो उस डिस्प्यूट में ए के फेवर में जो है जजमेंट आई या डिक्री आई, ठीक। सेम मान लीजिए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ही है, ठीक है। और सब्सटेंशियल सूट में क्या हुआ कि सेम मैटर इशू था, अब बी के बी ने क्या किया, बी ने ए के ऊपर सूट फाइल कर दिया सेम मैटर का, तो अब ये जो सेम मैटर है ये नहीं कर सकता, इस पर रेस जुडिकाटा अप्लाई है। कैसे, एक नॉर्मल एग्जांपल से समझते हैं कि मान लीजिए कि कोई भी मैटर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में गया, ठीक है, वहां से अपील हो गया हाई कोर्ट के लिए, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट के लिए। अब मान लो कि सेम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ही पहले ए ने बी पर सूट किया था और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ही बी ने ए पर सूट फाइल कर दिया, यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ही क्या हो रहा है, यानी कि जो सेम कॉम्पिटेंट कोर्ट है सेम कोर्ट पे किया है। तो इसमें ये चीजें देखने वाली हैं, पांच इंग्रेडिएंट इस सेक्शन में निकल के आते हैं। नंबर वन तो निकल के आता है कि मैटर इन इशू जब सेम होगा, दूसरा एडजुडिकेटेड होगा, ठीक है, तीसरा कॉम्पिटेंट कोर्ट होगा, यानी कि दोनों ही क्या है यहाँ पे, दोनों ही डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में हो रहा है। और फोर्थ सेम पार्टी होगी, तो ए और बी, बी और ए सेम पार्टी है और सेम टाइटल के लिए, यानी कि इस प्रॉपर्टी के लिए, यहाँ पे भी उसी सेम प्रॉपर्टी के लिए, तो वहां पर रेस जुडिकाटा अप्लाई होगा। तो सीधा इसका कहने का मतलब ये है कि एक बार जब सेम ही डिस्ट्रिक्ट लेवल के कोर्ट पे ही जाए हैं और उसी मैटर पे जा रहे हैं, तो सेम ही कोर्ट में सेम ही सूट के लिए सेम ही मैटर है, ठीक है, कॉम्पिटेंट कोर्ट है, तो वहां पर जो है एक लिटिगेटन सेम टाइटल के उसमें या सेम पार्टीज के उसमें नहीं हो सकता। इससे ऐसा क्यों? क्योंकि भाई अगर ऐसा होने लगा तो क्या होगा, कोर्ट का जो बर्डन है वो बढ़ जाएगा, इसीलिए रेस जुडिकाटा इतना इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, रेस जुडिकाटा एक बहुत बड़ा जो है डॉक्ट्राइन है, जबकि सेक्शन 11 जो है रेस जुडिकाटा के अंडर में आता है। यानी हम ये समझ सकते हैं कि जो सेक्शन 11 है वो क्या होगा, रेस जुडिकाटा के अंडर में ही आएगा, इसीलिए डॉक्ट्राइन बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद doctrine of res judicata Jin maxim पे बेस है वो maxims देख लेते हैं। पहली maxims है एक्स कैपिटो रेस जुडिकाटा, मतलब कि one suit and one decision enough for any single dispute, यानी कि एक सिंगल डिस्प्यूट के लिए जो है एक सूट का एक ही डिसीजन इनफ है। ऐसा नहीं है कि पहले ए ने बी पर किया तो ए के फेवर में आ गया, फिर वही सेम डिस्प्यूट बी ने क्या किया, सेम ही कोर्ट में जाके ए पर कर दिया सूट, तो फिर बी के फेवर में आ गया, फिर ऐसे ही तो चलता रहेगा।
तो एक मैटर के लिए, एक डिस्प्यूट के लिए एक ही डिसीजन इनफ है। दूसरा, नेमो डेप बिस वेक्सेरा प्रो उना एद एदम कोसा। इसका मतलब है no one ought to be vexed twice for one and the same cause, यानी कि सेम कोज के लिए जो है आप, अ, दो बारी जो है सूट नहीं कर सकते। सेम ही मैटर है ना, वही जो इंग्रेडिएंट्स हमने देखे वही है। तीसरा है इंटरेस्ट रिपब्लिका उत्सित फिनिसन लितम। इसका मतलब यह है in the interest of state there should be an end to litigation, यानी कि लिटिगेशन का एंड होगा। तो ये कहीं ना कहीं एक पब्लिक इंटरेस्ट के लिए है, इंटरेस्ट ऑफ स्टेट के लिए है। फोर्थ है res judicata प्रो व्रियाते ऑक्टोपरा, यानी कि a matter already adjudicated upon must be accepted as truth. अब हमने ये देखा कि जो एक कोर्ट का एडजुडिकेशन है, अगर हम res judicata अप्लाई नहीं करेंगे तो ऐसे तो किसी भी कोर्ट की मान्यता रहेगी नहीं। जब एक कोर्ट ने यानी कि ए और बी पर जो सूट चल रहा था उस पर किसी कोर्ट ने जब जजमेंट दे दिया और अगर हम फिर सेम ही यानी कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ही मान लीजिए या हाई कोर्ट में ही पहले डिसीजन हो गया और दोबारा से आप हाई कोर्ट में किसी दूसरे स्टेट के जाके कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, एक तरीके से जो जजमेंट आया यानी कि आप कोर्ट की जो है एक तरीके से अवहेलना कर रहे हो। तो इसीलिए res judicata जो है इंपॉर्टेंट है। तीसरा हम देखते हैं ऑब्जेक्ट कि res judicata की आखिर जरूरत क्यों पड़ी। तो res judicata की जरूरत इसलिए पड़ी कि नंबर वन ये एंड ऑफ लिटिगेशन है, लिटिगेशन का एंड है, क्योंकि अगर ये res judicata नहीं होता तो ए ने बी पर किया, फिर बी ए पर करता, फिर फिर से ए बी पर करता, तो कहीं ना कहीं जो एक लिटिगेशन है वो खत्म ही नहीं होती, चलती रहती। तो ये एंड ऑफ लिटिगेशन के लिए बहुत जरूरी है। दूसरी बात, प्रोटेक्शन अगेंस्ट डबल जियोपार्डी, यानी कि एंडलेस प्रोसीडिंग के लिए। अगर, अगर res judicata नहीं लगाएँगे तो ये तो एंडलेस प्रोसीडिंग जो है चलती ही रहेगी, चलती ही रहेगी। तीसरी बात, avoid redetermination of same issues which have already been adjudication, यानी कि जब एक बार एक तरीके से किसी भी उसमें एक एडजुडिकेशन हो गया, यानी कि हम इस कोर्ट की अवहेलना कर रहे हैं, जब एक बार जो है कोर्ट ने जजमेंट दे दिया और हम फिर उसी मैटर पे उसी सेम लेवल के कोर्ट पे जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हम अवहेलना कर रहे हैं। इसीलिए जो है रीडिटर्मिनेशन सेम इश्यू के लिए नहीं होना चाहिए। इससे क्या है, अगर देखो तो भाई कोर्ट का टाइम भी जाता है, कोर्ट पे बर्डन भी बढ़ता है, और सेम ही मैटर में कब तक कोर्ट भी फंसा रहेगा, तो ये वेस्ट ऑफ जो है टाइम भी है, इसलिए res judicata इंपॉर्टेंट है, ये इसका मेन ऑब्जेक्ट इसलिए रखा गया। फोर्थ बात, decision of court must be accepted as correct और फाइनल। इसका ऑब्जेक्ट इसलिए भी जरूरी था क्योंकि जो कोर्ट ने डिसीजन दिया वो एक्सेप्टेड है, किस फॉर्म में? कि वो करेक्ट और फाइनल है, उसे फाइनल माना जाएगा। ठीक है, अब इसमें एक चीज होती है कि अपील तो हम भी कर सकते हैं कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से हाई कोर्ट में, फिर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में, बट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से एक जब बार जब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने कोई भी मैटर पे अपना जजमेंट दे दिया, अब फिर आप दूसरे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाके कर रहे हो तो वो गलत है। तो ये जो दूसरे कोर्ट में आप जाके करोगे, यानी कि डिस्ट्रिक्ट टू पे अगर आप तरीके इसको डिस्ट्रिक्ट वन मान लेते हैं, इसको टू मान लेते हैं, तो जब आप दूसरे कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाके करोगे तो वहां पे रेस जुडिकाटा होगा। ठीक, उसके बाद बात करते हैं एसेंशियल। एसेंशियल क्या है? एसेंशियल यही है, essential condition of res judicata, same parties, जैसे कि पहले ही हो गया कि बोथ जो सूट है या जो भी पार्टी है वो pending before the court and the suit which have been decided should be same. Same जो मैटर है वो पहले ही डिसाइड हो गया है तो सेम पार्टी मैटर करेगी। दूसरी बात ये matter in issue, subject matter in letter, यानी कि मान लीजिए कि मैटर इन इशू यानी कि पहले जो सूट फाइल किया था, ए ने बी पर कोई सूट फाइल किया तो उसमें क्या है, उसने मान लीजिए चार इशू लेकर आया और जब दूसरे कोर्ट में वो गया तो वो तीन इशू लेके आया, बट वो तीन इशू क्या थे, सेम थे, तो मैटर इन इशू अगर सेम है तो ठीक है ना। दूसरी बात इसमें क्या है कि directly and substantially same in the earlier suit, यानी कि सेम इश्यूज जो है वो पहले जो तीन इशू है, मान लीजिए तीन चार पांच छह सेम ही है अगर, तो ये क्या होगा, चार थे तो चार तक जो है वहां रेस जुडिकाटा लगेगा, फिफ्थ और सिक्स्थ पे नहीं लगेगा, ये बात भी देखने वाली है। ठीक, और तीसरी बात क्या, सेम टाइटल, यानी कि जो भी मान लीजिए जिस प्रॉपर्टी को लेकर कोई भी डिस्प्यूट है तो इसी प्रॉपर्टी पे यानी कि सेम ही टाइटल रहेगा, जो भी लिटिगेशन रहेगा, जो भी मैटर रहेगा वो सेम टाइटल पे होगा। दूसरी बात कॉन्करेंस ऑफ जुरिडिक्शन, यानी कि जो कोर्ट है ये डिसाइड करेगा कि जो फॉर्मर सूट है must have been competent, competent है to try to subsequent suit in which the issue have been subsequent, subsequent raised. उसके बाद फिफ्थ पॉइंट है फाइनल डिसीजन, यानी कि जिस भी कोर्ट में मान लीजिए ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वन है और ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट टू है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने उस सूट पर पूरा केस सुना है और उसके बाद सुनने के बाद हेयर्ड एंड डिसाइडेड, पूरा सुनने के बाद उसके बाद कोई डिसीजन दे दिया है, यानी कि उनका फाइनल डिसीजन है। उस केस में जब फाइनल डिसीजन आ गया है उसके बाद वो दूसरे कोर्ट में गए तो वहां पे रेस जुडिकाटा है। अब मान लीजिए कि फाइनल डिसीजन नहीं आया है तब इस कोर्ट में गए हैं, तो पहले यही यही यहाँ पे चलेगा कि भाई पहले यहाँ पे अभी कोर्ट ने पूरा नहीं सुना है, फाइनल डिसीजन नहीं दिया है, तो यहाँ पे रेस जुडिकाटा अप्लाई होगा। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम टाइप देखेंगे, डिफरेंसेस देखेंगे और सेक्शन 11 में जो एक्सप्लेनेशन दी गई है वन से लेके एट जो है एक्सप्लेनेशन है उन्हें देखेंगे। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए थैंक यू सो मच। अगर इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर देना।